दोस्तों, मेरे चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब ऑप्शन पर क्लिक कीजिए और मेरे साथ अपडेट रहने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए। नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका मेरे चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ग्रहों की महादशा क्या होती है और ये कितने समय की होती है। ग्रहों की महादशाओं के बारे में पूरी जानकारी आज के इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूं। ये वीडियो मेरी कुंडली सीखने की सीरीज का 21वां पार्ट है। इससे पहले मैंने कुंडली विवेचन के ऊपर 20 वीडियो और बनाए हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो आप ऊपर आई बटन पर क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं, या फिर मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहां से आप ये वीडियो देख सकते हैं। आप कुंडली विवेचन के सारे वीडियो स्टेप बाय स्टेप ध्यान से देखिए ताकि आप बड़ी आसानी से अपनी कुंडली का प्रेडिक्शन खुद ही कर सकें। दोस्तों, मेरा उद्देश्य यही है कि जो मेरे पास में जानकारी है कुंडली विवेचन की, ज्योतिष की जो भी मेरे पास जानकारी है, वो जानकारी सभी लोगों तक पहुंचे और सब लोग अपनी कुंडली का विवेचन खुद से ही कर सके। और कोई फ्रॉड ज्योतिष अगर किसी को कोई गलत जानकारी दे रहा है, किसी को उनकी मुसीबतों के समाधान के लिए गलत उपाय बता रहा है, पैसे ऐंठने के चक्कर में है, तो ऐसे लालची लोगों से बचा जा सके। दोस्तों, दशाएं पांच तरह की होती है: महादशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतर दशा, सूक्ष्म दशा और प्राण दशा। महादशा हमेशा लंबे समय तक चलती है, 10, 15, 20 साल तक। अंतर्दशा चलती है कुछ महीनों या कुछ वर्षों तक। प्रत्यंतर दशा चलती है 2, 3, 4 महीने यानी छोटे पीरियड तक चलती है। सूक्ष्म दशा इससे भी कम 10-15 दिनों तक चलती है और प्राण दशा सबसे छोटे समय तक 2-3 दिन तक चलती है। दोस्तों, हर महादशा में 9 ग्रहों की अंतर्दशा आती है, अंतर्दशा में 9 ग्रहों की प्रत्यंतर दशा आती है। अगर मान लीजिए किसी व्यक्ति की खराब महादशा चल रही हो तो ऐसा नहीं है कि उसे 15-20 साल तक परेशानियां ही मिलेगी, क्योंकि महादशा के बीच में बाकी चारों दशाएं भी आती है। इसी वजह से उस व्यक्ति के जीवन में अच्छा समय भी आता रहता है। दोस्तों, सभी ग्रहों की दशाओं की अगर हम बात करें तो उनका समय फिक्स रहता है, उसमें कोई भी चेंजेस नहीं होता है। सूर्यदेव की 6 वर्ष तक महादशा चलती है, चंद्रदेव की 10 वर्ष तक, मंगलदेव की 7 वर्ष तक, राहु देव की 18 वर्ष तक, बृहस्पति देव यानी गुरु ग्रह की 16 वर्ष तक, शनि देव की 19 वर्ष तक, बुध देव की 17 वर्ष तक, केतु देव की 7 वर्ष तक, शुक्र देव की 20 वर्ष तक महादशा चलती है। तो इस तरह से इन 9 ग्रहों की दशाएं चलती है, इसमें कोई भी बदलाव नहीं होता है, ये हमेशा फिक्स ही रहती है। आपकी कुंडली में जिस ग्रह की महादशा चल रही है, अगर वो योग कारक है तो उसके पॉजिटिव रिजल्ट आपको मिलेंगे और मारक है तो उसके नेगेटिव रिजल्ट आपको मिलेंगे। मान लीजिए अगर आपकी लग्न कुंडली में मंगल देव की महादशा चल रही है तो 7 वर्ष तक उसके अकॉर्डिंग रिजल्ट मिलेंगे। अगर बुध देव की महादशा चल रही है तो 17 वर्ष तक आपको उसके अकॉर्डिंग रिजल्ट मिलेंगे। अब मान लीजिए कि आपकी महादशा किसी मारक ग्रह की चल रही है तो आप क्या करेंगे?
तो इस प्रश्न का उत्तर यह है कि भले ही आपकी महादशा खराब चल रही है, लेकिन इसके बीच बीच में आपकी बाकी की चार दशाएं भी आएंगी और उसमें आपके योग कारक ग्रहों की दशाएं भी होंगी, यानी आपका अच्छा समय भी आएगा। कामकाज में, जॉब में नए अवसर भी आएंगे। तब आपको उस अच्छे समय का लाभ उठाना है और आप ये लाभ तभी ले सकते हैं जब आप अपने मन को स्थिर रखें और ईमानदारी से अपना काम करें। मैं आगे आने वाले वीडियो में आपको इसके उपाय भी बताऊंगा कि किस तरह से आप अपने मारक ग्रहों के प्रभाव को कम कर सकते हैं। दोस्तों, आप अपने कर्मों से अपने समय में बहुत बड़ा बदलाव ला सकते हैं, इस बात में कोई भी शंका नहीं है। इसलिए आपको अपने काम के लिए हमेशा ईमानदार और प्रतिबद्ध रहना चाहिए, अपने कमिटमेंट को हमेशा पूरा करना चाहिए। तो दोस्तों, ये थी एक छोटी सी जानकारी महादशाओं के बारे में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, ये जानकारी पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। आप मुझसे कोई भी सवाल करना चाहते हैं, कोई भी सुझाव देना चाहते हैं, या आप चाहते हैं कि किसी टॉपिक पर मैं वीडियो बनाऊं, तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्तों रिश्तेदारों में, ताकि वो भी इस जानकारी का लाभ उठा सके। आप अगर चैनल पर नए हैं, मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। पास में एक बेल का आइकॉन है, उसे भी दबाइए, ताकि मेरे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। वीडियो को अंत तक देखने का और मेरे साथ जुड़े रहने का बहुत बहुत धन्यवाद।